नमस्कार दोस्तों मैं केसी साउसर आप सब कश्वागत करता हूँ आपका ही अपना चैनल केसी सरकेट लाशेश में दोस्तों आज का वीडियो विसेश है और इस वीडियो को मैं विसेश वीडियो इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आज का वीडियो खास आप लोगों के लिए और आप लोगों के लिए इसलिए भी कह रहा हूं क्योंकि आज मैं आप लोगों के लिए एक प्रस्न लाया हूं जी हाँ और उस प्रस्न के उत्तर आप लोगों से ही लेना है मुझे और आप लोग यादि उस वीडियो के कमेंट करते हो तो उस कमेंट को अधार मानकर मैं अग और उस वीडियो में आपका जो बताया गया उत्तर होगा उसको मैं स्क्रिन साथ भी दिखाऊंगा लेकिन कब तक वो वीडियो में बना लूँ तब तक आप कमेंट करते हो है ना और वीडियो बनाने एक बाद आप कमेंट करोगे तो फिर मैं उसमें स्क्रिन साथ नहीं देख इसलिए मैं इस्प्रकार के cuestion आप लोगों के लिए लाया हूं क्योंकि आप सभी जानते हों कि मेरे विसेश हूं। इसलिए मैंने सूछा कि जिब क्यों ना आप लोगों के लिए एक विशेवस वीडियो बनाया ज donc तो आज का वीडियो तो आपके लिए विशेस है, लेकिन अगला वीडियो जो होगा, वो खास आप लोगों के लिए, तो आए दोस्तों आज का वीडियो प्रारम करते हैं, तूटी वाला लड्डू, आज का जो वीडियो है, आज का जो प्रशन है, वो तूटी वाला लड्ड था, वो बड़ा शातीर था, और वो क्या था, माल ज़रे उनके पास बहुत सारे मिठाई का दुकान है, और वो पेशता था, तो उनका दिमाग इतना तीज था, तो वो क्या करता था, बच्चों को भी, खेल-खेल में ही गनित सिखाने का उसका एक आदात बन गया था, तो उस उसने जान बूझ कर है ना जान सुन कर खा जाए उसने एक लड़ू को ऐसा बनाया था जो दिखने में एकदम सेम था डिक्टो था डिक्टो समझा रहा है ना लेकिन उनका जो वजन है वो थोड़ा भारी था अन्य लड़ू को चे लेकिन आप देख के नहीं बता सकते हैं कि उनका वजन भारी है ठीक है तो इस दुकानदार ने सोचा कि कोई भी बच्चा जब मेरे पास आएगा लड़ू खरीदने तो मैं उनके सामने एक सर्त रखूंगा और उनको उस लड़ू को उपहार में दे दूँगा यती वो मेरे सर्तों को पूरा करता है तो आईए क्या स आपको वीडियो कलाब उठाते रहें तो आईए फिर आज का वीडियो प्रादम करते हैं फिर एक लड़का उनके पास दुकान में आया दुकान में जैसे आया तो दुकान दाल ने कहा ठीक है मैं आपको लड़ू देता हूं लेकिन आपके सामने मैं एक प्रस्न रख रहा ह तो दुकान दाल में एक सर्थ रखा कि भई यहां पर देखे मेरे पास नव लड़ू है लेकिन इसमें से एक लड़ू जो है वजन में थोड़ा भारी है और आपको मैं तराजू देता हूं ध्यान दिजेगा आज कल का तराजू नहीं है आज कल तो इलेक्ट्रानिक तराज होगा और इधर प्लडा होता है और उस्में रखा होता है इस प्रकार समाहा रखने के लिए एक बड़ पात रहे ना उसी पेकार इधर भी होगा यह देखिए ठीक है अब उसने कहा कि आपको एक सर्त ये है बच्चे को कह दिया कि भई यह तराजू के जो पलड़े है उसमे वहल दो तौल में बताना है भई और यदि आपने बता दिया तो वो जो लड़ू जिसको आप तौल कर निकालोगे कि ये लड़ू जो है बड़ा है मतलब साइज में नहीं वजन में अधिक है तो वो लड़ू आपको उपहार में दिया जाएगा तो उस लड़के ने दिमाग लगाया बड़ा सातिर धिमाग ठा उंड़क है तो उसने क्या किया यहां से तीन लड़ू आप देखे यह पता नहीं कि कौन सा लड़ू है उसने इलट्डू लिया तो उसमें तीन लड़ू को इसमें डाला एक दो और तीन तो ईसा करने से तीन लड्टू बजगया है, जरूरी नहीं कि वह क्या हो अलग हो वह जो भारी वाल लड्टू है इसमें भी हो सकता है और यहां घाली है उसमें भी रह सकता है मलब इस तीट भे में तो उसने देखा कि अगर उठे़ अगा उसके पाद देखेा। मन दो गन्दिशन हो सकता है यहाँ पर बिल्खे दो पहला इस्थिती तो क्या करेगा इनको छोड़ देगा लेकिन इनमें से कोई एक पलडा नीचे आता है और एक पलडा उपर जाता है तो ध्यान दीजिए जो पलड़ा नीचे जा रहा है उसमें आपके भारी वाले लड़ू मुझूद होंगे जो पलड़ा नीचे जाएगा उसमें ठीक है चाहे तो ये वाला भी नीचे जा सकता है और ये वाला भी उपर जा सकता है तो कोई भी एक पलड़ा उपर जाएगा औ दूसरा इस्तिति क्या बोलता है, जब दोनों पलड़े बराबर ना हों, एक पलड़ नीचे जाए, तो नीचे जो पलड़ना जा रहा हुआ, उनमें से तिन लड़ों को पकड़ेगा, ठीक है, क्योंकि दो बार तोल ना है, एक बार तो उसने तौल लिया, और यदि दोनों प इन लड़ों में वो त्रूटी पून लड़ों मौझूद है, तो ग्या करेगा, एक लड़ों को इसमें डालेगा, जो पलड़ना नीचे जारा तो उनमें का पकड़ेगा, या फिर इनमें से पकड़ेगा, ठीक है, क्योंकि पता है, अगर पलड़ना पराबर है, तो इनमें को उसने किसी भी एक पलड़ा में डाला तो यह खाली वाला लड़ू यहीं पे रह जाएगा तो एक भारी वाला डालेगा तो फ्रूटिंपुन लड़ू होगा और इस प्रकार उस बच्चे ने केवल दो तॉल में ही बता दिया कि कौन सा लड़ू क्या है भारी है तो निस्तित रुप से आज के वीडियो को आपने पूरा देखा होगा तो इसी टाइट का मैं क्वेस्टन आपको करने वाला होगा ध्यान दीजे ये क्वेस्टन थोड़ा हट के है थोड़ा सांदार भी होगा इसलिए मैंने बोला ना कि अगला वीडियो जवाने वाला है वो आप लोगों के लिए है क्योंकि आप लोग कमेंट करोगे उसी का उत्तर के अधार पर मैं एक वीडियो बनाऊंगा ठीक है तो आईए देखते हैं वो प्रशन कौन सा है जि पिर तीन और ये और तीन इन में से एक हलका लड़ू भी हो सकता है जिसको आप इसी प्रकार आकर सकते हैं तो और सकते हैं लेकिन मेरा प्रशन ऐसा बिल्कुल नहीं है आज मैं जो प्रशन कर रहा हूं उसको ध्यान से सुनिएगा थोड़ा डिफ्रेंट है इसलिए इसके प्रशन को आपको ध्यान से सुनना है क्योंकि इसी प्रशन का यहां पर मैं लिग देता हूं विशेश क्वेस्चन है ना विशेश प्रशन और आपको इसी विशेश प्रशन का उत्तर आपको देना है तो आप मुझे कमेंट जरूर करिएगा है ना इसी का इसलिए मैं यहा हमारे पास पात रहना जो हमारे मिठाई के टप्पे हैं उसमें नौ लड्डू नहीं है ध्यान दिजिएगा उसमें लड्डूों की संख्या जो है वो बारा है ठीक है बारा लड्डू है अब एक बात इसमें सर्तों को ध्यान से सुन लिजे भाई थोड़ा डिफ्रेंट चाहिए लेकिन इसको आपको तीन तोर में बताना है ठीक है पहला सर्तों हो यह हो गया कि आपको इसको तीन तोर में बताना मनलब आप इसको तीन बार तुल तराजो में दो पलड़ा वाला तराजो में तीन बार आपता ओर सकते हैं लेकिन सर्थ यह है कि इसमें जो बारा लड़ु है उनमें एक जो तूटी पूर्ण जो लड़ु है यापर मैं लिख गेता हूँ तूटी पूर्ण जो लड़ु है तूटी पूर्ण लड्डू है उसकी खासियत क्या है ना तो हमको पता है कि वो भारी है या हलका है आज के प्रस्न में हमने देखा कि पता था कि वो क्या है या तो भारी है या फिर हलका है लेकिन हमें ये नहीं पता है कि ये लड्डू हलका है या भारी है अब आपको तीन तावल में ये बताना है कि वो कौन सा लड़ू है जो तूटी पूर्र है और आपको ये भी बताना है कि वो लड़ू जो है भारी है या फिर अन्य लड़ूों से हलका है तो है न प्रस्न थोड़ा से हटके और इसका प्रस्ण का जो उत्तर है आप कमेंट करेंगे मुझे है ना और मैं अगला वीडियो बनाऊंगा आपके कमेंट के अधार पर तो जल्दी जल्दी आप लोग क्या करिएगा इसका कमेंट कीजिए पूरा उत्तर बना के मुझे कमेंट कीजेगा फिर अगले वीडियो में आपकी पूरे प्रस्ण का उत्तर है उसका इसकी साथ और आपका नाम मैं अगले वीडियो में दिखाऊंगा तो दोस्तों निस्तितरुप से आप इस प्रश्नक उत्तर मुझे कमेंट जरूर करेंगे और हाँ आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो नीचे मेरे चैनल को लोगो दिखाए देए उसको क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और बगल में दो सांदर वीडियो दिखाए दे रहे हैं उनको क्लिक करके वीडियो का आनन्द लिजेगा तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही भाहत्रेट वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन जैभारण